Punjab के जालंधर सीट पर जो उपचुनाव है उसके लिए वोटों की गिनती वहां पर भी जारी है। जालंधर लोकसभा सीट पर आम आदमी पार्टी सबसे आगे है। ऐसा बताया जा रहा है कि पंद्रह हजार से ज्यादा वोटों से जालंधर लोकसभा सीट में आगे है। कांग्रेस दूसरे नंबर पर है और BJP तीसरे नंबर पर है। Sharad Sharma और जानकारी दे रहे हैं। जी शरद,
ये एक बड़ा उलटफेर लग रहा है संकेत, क्योंकि 1999 के बाद से, 99 के बाद से कांग्रेस कभी भी ये जालंधर की जो सीट है ये नहीं हारी है। लेकिन आज जब से काउंटिंग शुरू हुई है, चाहे पोस्टल बैलेट भी थे, आम आदमी पार्टी लगातार आगे चल रही है। इसकी उम्मीद नहीं जताई जा रही थी, खासतौर तब जब पिछले साल संगरूर की सीट आम आदमी पार्टी अपनी ही सीट हार गई थी, मुख्यमंत्री की सीट हार गई थी, तो ये अप्रत्याशित लग रहा है। और लगातार लीड जो है ये बढ़कर करीब अब सत्रह हजार हो गई है। और ये माना जा रहा था कि जो सांसद थे कांग्रेस के चौधरी संतोख, उनकी पत्नी को टिकट दिया गया था और कांग्रेस यहाँ पे मजबूत थी और सहानुभूति लहर भी कांग्रेस के पक्ष में जाने की बात थी, लेकिन ऐसा कुछ होता हुआ नजर नहीं आ रहा। ऐसा लग रहा है कि जो आम आदमी पार्टी ने यहाँ पर मेहनत की थी, मुख्यमंत्री भगवंत मान ने डेरा डाला था यहाँ पर और अरविंद केजरीवाल ने भी दो दिन जाकर आखिरी में कैंपेन किया था, वो जो है उसका नतीजा जो है आ, आ, अच्छा नतीजा निकलता हुआ आम आदमी पार्टी के लिए नजर आ रहा है। लेकिन उससे भी एक और बात है कि कैसे समीकरण बदल रहे हैं। आम आदमी पार्टी पहले पर, कांग्रेस दूसरे पर तो दिख रही है, आ, लेकिन BJP जो है वो इस बार तीसरे नंबर पर आ गई है और जो अकाली दल है वो चौथे नंबर पर यहां पर चला गया है। पिछले अगर लोकसभा चुनाव की बात करें तो ये बहुत बड़ा उलटफेर है कि जहां पर मुख्य चुनाव जो था वो कांग्रेस और अकाली दल के बीच में हुआ था, लेकिन अब की बार जो है ये आप और कांग्रेस के बीच में हो रहा है। लेकिन BJP जो पिछली बार चुनाव नहीं लड़ी थी क्योंकि अकाली दल से उसका गठबंधन था, वो जो है काफी अच्छा करते हुए नजर आ रही है और तीसरे नंबर पर जो है BJP आ गई है। सत्रह हजार वोट से अभी के रुझान में आम आदमी पार्टी आगे चल रही है।
लेकिन शरद, जब से आम आदमी पार्टी राष्ट्रीय पार्टी बनी है, उस लिहाज से अगर देखें तो ये आम आदमी पार्टी के लिए एक बड़ी अच्छी खबर होगी, क्योंकि जो ये लोकसभा है इसमें उनका कोई भी सांसद नहीं है। अगर ये वो सीट जीतती है तो निश्चित तौर पर उसके लिए एक बहुत राहत की बात होगी कि लोकसभा में भी उसकी नुमाइंदगी हो जाएगी।
खासतौर से तब अखिलेश जी, जब मुख्यमंत्री की अपनी सीट संगरूर, जो पूरे देश में 2019 में आम आदमी पार्टी कोई सीट नहीं जीती थी, तब संगरूर जीती थी, और जब सरकार बन गई तो उसके तीन महीने के अंदर आम आदमी पार्टी संगरूर हार गई, तो ये बहुत ही निराशाजनक प्रदर्शन था। उसके बाद में अगर ये जालंधर जीत जाती है, जो कि मैं आपको बताऊं कि जो अभी चुनाव हुए थे विधानसभा के, वहां पर आम आदमी पार्टी का अगर सबसे कमजोर प्रदर्शन कहीं था तो वो ये दोआबा का इलाका ही था। और यहां पर कुल नौ विधानसभा सीट हैं, इनमें पांच में कांग्रेस जो है जीती थी, चार में आम आदमी पार्टी जीती थी। तो यहां पर आम आदमी पार्टी का बहुत अच्छा जो है नहीं माना जाता था कि आम आदमी पार्टी बहुत अच्छा करेगी। यहां तक कि उम्मीदवार भी जो हैं सुशील कुमार रिंकू, ये कांग्रेस के विधायक रह चुके हैं, तो ये कांग्रेस पार्टी से आम आदमी पार्टी में आए थे। तो ये माना जा रहा था कि ये आम आदमी पार्टी के लिए कुछ बहुत अच्छा यहाँ करने को नहीं है, लेकिन ये जो प्रदर्शन है ये बता रहा है कि अप्रत्याशित यहाँ पर इनको सफलता मिलती हुई दिखाई दे रही है। और खासतौर से अगर आम आदमी पार्टी का खाता खुल जाता है लोकसभा के अंदर, तो ये एक तरह से उसके लिए लोकसभा के अंदर देश की सबसे बड़ी पंचायत के अंदर एक संजीवनी का काम करेगा और मोरल बूस्टर का काम तो ये करेगा ही।